चलिए तो यहाँ पे हम यूनिट सेवन देखेंगे, Polyphase System. पॉली मतलब दो या दो से अधिक, ठीक है, फेज सिस्टम जो है दो से अधिक में है, या तो आपको टू फेज पढ़ने हैं या तो थ्री फेज, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री फेज आपको पढ़ना है, ठीक है। तो ऐसे प्रणाली जिनकी प्रचालन के लिए यानी ऑपरेशन के लिए, जिनको कार्य करने के लिए, ठीक है, थ्री फेज सप्लाई की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। तो ऐसे सिस्टम आपके थ्री फेज सिस्टम या Polyphase System कहलाते हैं, ठीक है। थ्री फेज सिस्टम में जनरली तीन वाइंडिंग होती है, आर वाई पी आप जानते होंगे, ठीक है। ये तीन वाइंडिंग का नाम है रेड येलो ब्लू, ये तीन प्रकार की वाइंडिंग होती है थ्री फेज सिस्टम में, ठीक है। और इन्हीं वाइंडिंग में जैसे मान लीजिए कि कोई इंस्ट्रूमेंट है, जैसे मोटर है थ्री फेज का, ठीक है, ये आपका उसकी वाइंडिंग हो गई, ठीक है, ये तीनों वाइंडिंग हो गई, ठीक, ये आर वाइंडिंग, वाई वाइंडिंग और बी वाइंडिंग, ठीक है। तो इन्हीं तीनों वाइंडिंग में आप पावर सप्लाई थ्री फेज की जोड़ते हैं, ठीक है। तो जनरली जो आपके थ्री फेज सिस्टम होते हैं वो काफ़ी बैलेंस होते हैं, बैलेंस मतलब संतुलित होते हैं, ठीक है, एक in compare to single phase, ठीक है। तो देखिए थ्री फेज सिस्टम में हम यहाँ पे देखेंगे कि थ्री, जैसे आप सिंगल फेज सिस्टम जानते हैं कि सिंगल फेज सिस्टम में क्या होते हैं कि जो आपका सिंगल फेज सिस्टम है वो बैलेंस नहीं होता है, जबकि जो आपका थ्री फेज सिस्टम है वो बड़ा ही बैलेंस होता है, संतुलित सिस्टम होता है, ठीक है। और इसमें जो आपका मैग्नीट्यूड यानी कि प्रत्येक फेज में, यानी कि आर फेज में, वाई फेज में और बी फेज में जो आपका वोल्टेज का मैग्नीट्यूड होता है अलग-अलग फेजों में या और फ्रीक्वेंसी जो होती है वो का क्या होती है, एक समान होती है, यानी कि तीनों फेजों में आ, क्या होता है, जो आपका पावर होता है वो बैलेंस होता है, ठीक है, इसीलिए इसको बैलेंस सिस्टम कहते हैं, ठीक है। और चूँकि आप जानते हैं कि किसी भी प्रत्यावर्ती राशि को एक साइकिल कंप्लीट करने के लिए 360 डिग्री रोटेशन करना पड़ता है, तो यहाँ पे थ्री फेज है, तो देखेंगे कि सिंगल फेज में क्या होता था कि 90 डिग्री फेज शिफ्ट होता था, ठीक है। कोई सिस्टम जो सिंगल फेज का होता है वो 90 डिग्री फेज शिफ्ट होता है, ठीक है। लेकिन आपका थ्री फेज सिस्टम में जो आपके प्रत्येक फेज है, ठीक है, यानी कि तीन फेज है, ठीक है, और एक फेज अगर 360 डिग्री मूव करेगा, ठीक है, तो अगर एक फेज 360 डिग्री मूव करेगा तो तीन फेज का मतलब 360 बटा में तीन यानी कि 120, ठीक है। यानी कि जो तीनों फेजों में फेज डिफरेंस होता है वो 120 डिग्री का होता है, यानी कि इक्वली फेज डिफरेंस तीनों में होता है, ठीक है। तो अब इसमें जो आपके फेज होते हैं वो नंबर ऑफ वाइंडिंग पे डिपेंड करते हैं, ठीक है। उदाहरण के लिए यदि वाइंडिंग को एन फेज में विभाजित कर दिया जाए तब एन एसी वोल्टेज समान मैग्नीट्यूड के आपके तीनों फेज एन फेजों में आपके फ्लो होंगे, ठीक है, और उसकी फ्रीक्वेंसी भी क्या होगी, समान होगी, ठीक है। तो अब जो आपके तीनों फेजों में फेज डिफरेंस होता है वो कितना होता है, 120 डिग्री का होता है थ्री फेज में, ठीक है। तो हम देखेंगे इसमें कि कैसे 120 डिग्री का ये फेज डिफरेंस होता है थ्री फेज सप्लाई के द्वारा, ठीक है। और थ्री फेज सप्लाई जो होती है काफ़ी संतुलित मानी जाती है, ठीक है। तो थ्री फेज सप्लाई का प्रयोग आप जानते ही हैं, ठीक है। 440 वोल्ट से ऊपर चार सौ चालीस वोल्ट या इससे ऊपर की जितनी भी सप्लाई होती है, ठीक है, वो आपकी थ्री फेज सप्लाई के अंतर्गत आती है, ठीक है। थ्री फेज सप्लाई का प्रयोग थ्री फेज मोटर्स के लिए, ठीक है, और भी थ्री फेज में जो भी आपको नीड है उसके लिए किया जाता है, ठीक है। तो अब इसको आप देखेंगे कि थ्री फेज सप्लाई का वेव फॉर्म, ठीक है, सबसे पहले इसका फेजर डायग्राम देख लीजिए। फेजर डायग्राम में हमने बताया था कि तीनों जो सप्लाई होती हैं, ठीक है, वो एक दूसरे से 120 डिग्री पे होते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए ये आपका ई आर मतलब आर फेज है, ठीक है, ये 120 डिग्री इससे, ठीक है, और यहाँ से फिर 120 डिग्री, ठीक है। थोड़ा इसको आप लोग नाप तोल के बना लीजिएगा, ठीक है। तो ये आपकी जो तीन ई आर हो गई, इसको ई बी मान लीजिए, इसको क्योंकि एंटी क्लॉक वाइज रोटेशन चलता है तो आर वाई बी ऐसे लेंगे, ठीक है। तो यह जो आपकी तीनों फेज में जो फेज डिफरेंस होता है, ठीक है, वो कितना होता है, 120 डिग्री, ठीक है। ये थ्री फेज सप्लाई का फेजर डायग्राम है, ठीक है। देखिए यहाँ पे ये क्या है, ई आर वोल्टेज अगर रिफरेंस पे माने, रिफरेंस मतलब जीरो पे प्रारंभिक अवस्था में, तो आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। अगर ऐसे एंटी क्लॉकवाइज चलें, ऐसे, ठीक है, ऐसे चलें, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज मतलब घड़ी की विपरीत दिशा में, ठीक है। तो अगर एंटी क्लॉकवाइज चलें तो देखिए यहाँ पे जो आपका यानी कि हमें ऐसे रोटेशन ना, ठीक है। अगर इसको ई आर को हम जीरो पे माने तो ये दिख रहा है आपको कि जो आपका ई वाई है, ठीक है, यानी जो ई वाई मतलब वाई फेज में जो ई एम एफ है वो ई आर से 120 डिग्री लैग कर रहा है, पीछे चल रहा है, ठीक है। देखिए पीछे चल रहा है ये, ये अगर रेफरेंस है, ठीक है, और एंटी क्लॉकवाइज माने तो क्या होगा, ये लैग कर रहा है, यानी हम बोल सकते हैं E Y lag E R by one twenty degree, ठीक। इसी प्रकार इसका इसके सापेक्ष देखें तो देखिए यहाँ पे ई बी क्या है और अभी पीछे चल रहा है, ठीक है। अगर इस रेफरेंस से एंटी क्लॉकवाइज में जाए, ठीक है, तो देखिए यहाँ पे ई आर है, ई वाई है, ठीक है, यानी कि अगर हम एंटी क्लॉकवाइज ऐसे जाएं, ऐसे ऐसे मूवमेंट करें, ठीक है, ऐसे, ठीक है, तो अब ये ई आर को अगर हम रेफरेंस मान लें तो यहाँ पे क्या है, जो ई वाई है ई आर से 120 डिग्री पीछे चल रहा है। सेम इस प्रकार ई बी ई वाई से क्या कर रहा है, 120 डिग्री पीछे चल रहा है, ठीक है। तो अब देखिए जो इसका इक्वेशन हम बनाएंगे, ये ई आर को जब हम रेफरेंस लिए, ठीक है, तो ज़रा ध्यान दीजिएगा, इसका जो वोल्टेज इक्वेशन होगा प्रथम फेज में वो क्या होगा, अगर मान लीजिए इसका हाई वोल्ट ई एम एफ का मैग्नीट्यूड क्या है, ई एम है, तो E M sine omega T, ठीक है। तो आपका चूँकि ई आर में कोई फेज एंगल नहीं है, यहाँ पे जीरो पे है, तो इसको हम ओमेगा टी प्लस फाइव जो लिखा तो प्लस फाइव है नहीं तो यहाँ पे छोड़ देंगे। E B अब ई बी लिखेंगे E M sine omega T, अब ज़रा ध्यान दीजिए, ठीक है, E M sine omega T. अब ये ई बी क्या कर रहा है, अब हम ई आर को रेफरेंस मान रहे हैं, ठीक है, तो जो आपका सॉरी हाँ ई आर को रेफरेंस मान रहे हैं, E Y R Y B लेना ना, आर बी वाई लेंगे तो उल्टा हो जाएगा, ठीक है। तो पहले आर ले लें, तो आर तो जीरो पे है, तो इसका equation E M sine omega T हो जाएगा। वाई का लेंगे तो ई एम साइन और इसी के रिस्पेक्ट में देखेंगे तो ये क्या कर रहा है, लैग कर रहा है, पीछे चल रहा है, तो लैग के लिए हमने बताया था माइनस होगा, ठीक है, कितना 120 डिग्री ये पीछे चल रहा है, ठीक। इसी प्रकार आर के रिस्पेक्ट में बी का निकाला जाए तो देखिए आर के रिस्पेक्ट में जब बी का निकालेंगे, ठीक है, तो देखिए ये कैसे ले रहे हैं आप मोशन, आप एंटी क्लॉकवाइज ले रहे हैं, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ से 120 ये और 120 ये 240 डिग्री अभी पीछे चल रहा है, ठीक है। यानी कि अगर ई आर के रिस्पेक्ट में लिया जाए ई बी का, ई वाई का, तो 120 डिग्री पीछे चल रहा है, लेकिन ये इसका इसके रिस्पेक्ट में लिया जाए ऐसे एंटी क्लॉकवाइज में तो 120, 120, 240, तो ये हो जाएगा E M sine omega T minus दो सौ चालीस, ठीक है। और इसमें दो इक्वेशन बनेंगे, ठीक है, ज़रा ध्यान दीजिए कि फिर क्या हो रहा है, इसके बाद जस्ट ये ई बी आ जा रहा है, यानी कि जब जैसे ही आपका, आ, इसे जैसे आपका आर वाई बी, जैसे ही R Y B phase complete हो जा रहा है, ठीक है, फिर क्या होगा, फिर आर वाई बी चलेगा, तो बी के बाद क्या आ रहा है, तुरंत आर आ जा रहा है। तो इसके रिस्पेक्ट में अगर देखेंगे, ठीक है, इसके रिस्पेक्ट में, तो अब यहाँ पे दो एंगल बन रहे हैं ई बी और ई आर के बीच में। एक अगर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लेंगे, ठीक है, ये इस डायरेक्शन में, तो ये क्या है 240 डिग्री पीछे चल रहा है। लेकिन यहाँ से देखिए अगर ये वाला एंगल लें, ठीक है, तो अगर ये जीरो पे है, ठीक है, तो ये क्या आ रहा है, ई बी का वेवफॉर्म क्या आ रहा है, पहले बन रहा है, ठीक है। तो इसी प्रकार इसी तरह ई एम साइन, तो इसके दो इक्वेशन हो जाएंगे, ओमेगा टी प्लस 120 डिग्री प्लस क्यों, क्योंकि देखिए ये अब जो ई बी क्या कर रहा है, लीड कर जा रहा है, यहाँ पे 120 डिग्री आगे चला जा रहा है, इसीलिए यहाँ पे ओमेगा टी प्लस 120 और 240 दोनों इक्वेशन होगा, ठीक है। वो हम अभी थ्री फेज सप्लाई का जब वेव फॉर्म बनाएंगे तो उससे कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका तीनों इक्वेशन हो गया, ठीक, ई आर के रिस्पेक्ट में। तो ये जो आपका है ये सिंग, थ्री फेज सप्लाई का ये फेजर डायग्राम है, ठीक है। अब देखें थ्री फेज सप्लाई, अब देखिए इन्हीं जो आपका ती, तीनों ई एम एफ जो जनरेट हुए हैं, ठीक है, इसका फेजर सम निकालेंगे, ठीक है, यानी इसको ऐड कर देंगे E R plus E Y plus E B, तो इसकी वैल्यू जीरो आ जाती है, ठीक है। और जो हमने नोट्स में बताया था, ठीक है, उसमें फार्मूला आपको प्रयोग करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस जब आप हल करेंगे, ठीक है, उसकी sine A sine A minus B और साइन ए प्लस बी वाला फार्मूला उसमें लगाएंगे, हमने नोट्स भेजा था, तो इसमें जीरो हो जाता है, ठीक है। तो अतः तीनों फेज वोल्टेज या किसी क्षण फेजर क्या होता है, हमेशा शून्य के बराबर होता है, ठीक है। इसका हम वेव फॉर्म देखेंगे, वेव फॉर्म कैसे खींचते हैं, इसका वेव फॉर्म थोड़ा सा कठिन होता है, ठीक है, लेकिन उसको भी हम देखेंगे कैसे खींचते हैं, ठीक है। ठीक है, देखिए थ्री फ़ेज़ का वेव फॉर्म, ठीक। तो हम ऐसे कर लेते हैं, ठीक। देखिए इसको ध्यान से देखिएगा कैसे इसको खींचा जाता है, ठीक है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आप एक लाइन खींच लीजिए, ठीक है। ये आपने लाइन खींच लिया, ठीक है, लाइन, ठीक। ये आपका क्या हो जाएगा, ई एम हो जाएगा, ठीक है, और ये आपका टाइम हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ से हमको थ्री फेज, तीनों फेज का एक साथ खींचना है। देखिए सबसे पहले यहाँ पे एक पॉइंट मान लीजिए, ठीक है, इसको ऐसे आगे बढ़ा लीजिए, सेम दूरी का नीचे भी बना लीजिए, ठीक है, ऐसे आगे सेम दूरी का बना लीजिए, ठीक। और देखिए अब यहाँ से एक ट्रायंगल ऐसे खींचते चले जाइए, यहाँ लाइन को नीचे से मिलाते हुए, ठीक, ऐसे, ठीक है। इससे लाइन से बड़ा नहीं होना चाहिए। ये आपका ट्रायंगल आपने खींच लिया, ठीक। अब क्या करिए, ये वाला देख रहे हैं, इसको ऊपर से ऐसे मिला दीजिए और सभी ट्रायंगल का टॉप पॉइंट ऐसे मिलाते चले जाइए, ठीक है। ये सभी ट्रायंगल का सेम इसी प्रकार नीचे वाला भी ऐसे बनेगा और सभी का टॉप पॉइंट मिलाते चले जाइए, ठीक है। ये देखिए थ्री फेज सप्लाई बन गई, ये जीरो हो जाएगा। देखिए कैसे, ये आपका आर फेज हो गया, वाई फेज हो गया, बी फेज हो गया, फिर आर फेज, वाई फेज और बी फेज, ठीक। तो ये आपकी थ्री फेज सप्लाई का वेवफॉर्म बन गया, ठीक है। जरा देखिए इसमें, ये देखिए आर फेज की बात करते हैं हम, बस आर, ये आर यहाँ पहला हाफ साइकिल कंप्लीट हो रहा है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, पाई हो जाएगा, यानी कि 180 अंश यहाँ लिख दीजिए, ठीक। फिर यहाँ पे इसकी पूरी साइकिल हो जा रही है, यानी कि 360 डिग्री, ठीक। और हमने बताया था कि सभी फेज डी अगर आर को रेफरेंस माने तो 120 डिग्री फेज शिफ्ट पे रहते हैं, ठीक है। तो देखिए कैसे इसमें, अब देखिए ये आर फेज है तो इसका हाफ करेंगे यहाँ पे तो ये क्या होगा, 90 आएगा, ठीक। और ये आर फेज का पॉजिटिव में ये हाफ 90, आगे बढ़िए, ये आर फेज का निगेटिव में इसको हाफ करेंगे तो क्या होएगा, 270 आएगा, ठीक है। हाफ करेंगे तो क्या आएगा, 270 आएगा, ठीक। और ये 360 तो है ही, ठीक। अब देखते हैं कैसे हम कह रहे हैं कि 120 डिग्री are से वो इक्वल ही है, ठीक है, यानी फेज डिफरेंस में, ठीक। देखिए यहाँ पे ये आर फेज का 180 आया तो इसको पहले पॉइंट कर लीजिए, ठीक है, ये 90 आ गया, ठीक। तो जो आपका ये वाला पॉइंट आएगा 30-30 डिग्री पे, ये 30 हो जाएगा, ठीक है। ये जो कटा हुआ पॉइंट देख रहे हैं ये 60, 0 30 60 90, ये कटा हुआ ये वाला जो पॉइंट क्या हो जाएगा 120, ठीक है। और ये बीच वाला पॉइंट कितना हो जाएगा 150, 180, ठीक है। सेम इसी प्रकार ये आपका 210, ये दो सौ चालीस, तीस तीस जोड़ दीजिए, दो सौ चालीस, और ये हाफ किए हैं तो दो सौ सत्तर आया, ठीक है, ये हाफ तीन सौ आ जाएगा, तीस दो सत्तर में तीस जोड़ दिए, फिर ये वाला करेंगे तो क्या आ जाएगा, तीन सौ तीस और ये तीन सौ साठ, तो ये आपका कंप्लीट हमने बना लिया, ठीक। अब देखिए, अब ज़रा ध्यान दीजिए, अब आर फेज के रिस्पेक्ट में हमने लिया था फेजर डायग्राम कि आर फेज से सभी इक्वली 120 डिग्री पे होते हैं, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे आर फेज से ही लेंगे, ठीक है, तो आर फेज यहाँ जीरो बनना शुरू हो रहा है तो यहाँ से लेंगे। अब देखिए वाई फेज, वाई फेज कहाँ से बन रहा है फिलहाल इस पॉजिटिव साइकिल में यहाँ से बन रहा है, ठीक है। ये देखिए ये आर फेज, ठीक, ये पहला और ये दूसरा साइकिल, पहला हाफ साइकिल और ये दूसरा हाफ साइकिल। तो आर फेज का इसको नीचे डॉटेड लाइन से नीचे मिला लीजिए, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिए, जीरो से ये आर का आर जो है जीरो से बन रहा है और वाई फेज कहाँ से बन रहा है, 120 से, ठीक है। तो देखिए फेज डिफरेंस कितना हो गया, 120 डिग्री हुआ। देखिए जीरो और ये 120 से वाई जो आर, आर फेज जीरो से लेंगे और वाई फेज कहाँ से बन रहा है, 120 डिग्री से ये जो एंगल कटा हुआ है वहाँ से बन रहा है, तो जीरो से यहाँ के बीच की डिफरेंस कितने हो गए, 120 डिग्री, ठीक है। वाई का बी के सापेक्ष ले लेंगे तो देखिए कितना आएगा, वाई को बी के सापेक्ष, तो वाई का ये तो पहला यहाँ से बनना शुरू हो रहा है, अब बी कहाँ से बनना शुरू हो रहा है, ये देखिए 240 से यहाँ बनना शुरू हो रहा है, ठीक है। तो 120 और 120 240, तो ये इसको आगे बढ़ा लीजिए, ठीक है। तो ये दो सौ चार, सॉरी एक सौ बीस, ठीक। और जो लास्ट है, ठीक है, आर का बी से, आर का बी से, ठीक है, ये आपका आर, आर, आर का वाई से था, ठीक है, वाई फेज 120 डिग्री, वाई का बी से था 120, अब आर का बी से देखेंगे, ठीक है, तो इन दोनों को जोड़ देंगे तो कितना आएगा 240, ठीक। देख लीजिए यहाँ पे पूरा कितना है, यहाँ पे 240, ठीक है। तो यही आपका थ्री फेज का आपका साइकिल है, ठीक है। इसको प्रैक्टिस कर लीजिएगा, कई बार प्रैक्टिस करेंगे तभी बनेगा, ठीक है। तो आपने देखा कि जो हमने फेजर डायग्राम बनाया था, ठीक है, ऐसे बनाया था, ई ये आर था, ठीक, 120 डिग्री क्या हो रहा है सभी 100 आर वाई और ये बी था, ठीक। तो सभी जो फेज हैं एक, एक दूसरे से 120 डिग्री फेज शिफ्ट पे आपके हैं, ठीक है।